आज डिसकस करेंगे सिंटरिंग प्रोसेस के बारे में सिंटरिंग प्रोसेस क्या होती है और ये कैसे वर्क करती है तो जो सिंटरिंग प्रोसेस है वो है क्या सिंटरिंग प्रोसेस का जो बेसिक प्रिंसिपल है वो क्या है हमें एक पाउडर लेना है पाउडर मींस मैटल का को भी भी powder होगा, अगर हम इसको heat दें, इसको required amount में heat दें, लेकिन heat इतनी दें कि इसके melting point से below हो, means melting हमने नहीं करनी, उससे कम heat देनी है, तो according to material ये heat vary करती है, कि किस metal के powder को हमें कितनी heat देनी है, उसके melting point से कम heat हमें देनी है, तो क्या होगा, जब हम इसको heat देंगे, तो क्या होगा, इसके जो molecules हैं, जो ये छोटे छोटे particles हैं, ये आपस में coherent हो जाएंगे, means coherent, cohesive force इनके बीच में पैदा हो जाएगी, cohesive force क्या होती है, जब particles आपस के अंदर चीपक जाते हैं, उनकी आपस में चीपकने की क्षमता, जैसे favicol होता है, जो favicol के खुद के particles हैं, वो खुद के चिपके रहते हैं अच्छी तरह से, उसको cohesiveness बोलते हैं, तो जब हम heat देंगे, तो इसके particles के बीच में cohesive property पैदा हो जाएगी, तो cohesive property के कारण क्या होगा, यह आपस के अंदर चीपकना start कर देंगे, और अगर हम क्या करें, इसी time, इसके उपर pressure apply कर दें, चारो तरफ से, इसके उपर हम pressure apply कर दें, तो क्या होगा, यह सारे particles एक compact shape ले लेंगे, और हमें एक required product देंगे, इस तरह की compact shape ले लेंगे, जिसको हम बोलेंगे product, तो इसको हम बोलते हैं sintering process, तो इसका हम use कर सकते हैं, काफी जंगा हम इसका use करते हैं, तो इसके लिए हम क्या use करते हैं, हम लेते हैं डाई लेते हैं और लेते हैं पंच ये है अपपर पंच और ये है लोवर पंच तो अपपर पंच और लोवर पंच हमने लिया और उसके बीच में हमने लिया मैटल का पाउडर मैटल का पाउडर लिया ये जो मैटल का पाउडर है ये हमें क्या करना है इस डाई के ब पाद क्या होगा हम इन पंच के थुरू इसके ऊपर यह अपर पंच है और यह बिलो जो लोवर पंच है तो दोनों पंच के थुरू हम इस पर प्रेशर अप्लाई करेंगे इसको हीट करने के बाद तो हीट करने के बाद जब हम इस पर प्रेशर अप्लाई करेंगे तो यह इसी तरह भी यूज कर सकते हैं, sintering process अलग-अलग metal powder के लिए अलग-अलग compressive force होगी, अलग-अलग उसके लिए time होगा, कितने time के लिए हमें compressive force अप्लाई करनी है, तो यह होती है sintering process, तो thank you वीडियो देखने के लिए और ज्यादा updated वीडियो के लिए आप हमारे channel learn and grow पे हमें subscribe कर सकते हैं, thank you